प्रदानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जैनाचारिय विजय वल्लब सुरेश्वर महराज की 151 वी जायंती के मौके पर स्टेचू ओफ पीस का अनावरण किया है राजस्तान के पाली जिले के जैतपुरा में सित विजय वल्लब सादना केंद्र में सित इस स्टेचू का अनावरण वीडियो कोंफरेंसिंग के जरीए किया गया 151 इंच लंबी यह स्टेचू अश्टधातू से बनी है इसमें तांबे का सबसे ज़्यादा इस्तमाल हुआ है इस ओरान मोदी ने कहा कि उनका सोभाग्य है कि उन्हें देश ने सरदार वल्लब भाई पटेल की विश्व की सबसे उची स्टेचू ऑफ यूनिटी के लोकारपन का अवसर दिया था आज जैन अचारिय विजवल्लब जी की भी स्टेचू ऑफ पीस के अनावरन का सोभाग्य मुझे मिल रहा है अचारिय विजवल्लब जी ने शिक्षा के शेत्र में भारत को आत्म निर्भर बनाने का अभियान शुरू किया था विजय वलब सुरिश्वर महराज ने भगवान महावीर के संदेश का प्रचार किया था समाज की भलाई से जुड़े काम, शिक्षा को बढ़ावा देने, सामाजिक बुराईयों को मिटाने और प्रेणा देने वाले साहित्ते लिखने में भूमी का निभाई थी उन्होंने स्वतंत्रता आंदोलन में सक्रिय योगदान देने के साथ ही सुवदेशी को भी बढ़ावा दिया था सुरिश्वर महराज के प्रयासों से आज अलग अलग राज्यों में 50 कॉलेज, स्कूल और स्टडी सेंटर चल रहे हैं समाचार एक्स्प्रस्क्रिपोर्ट ऐसे ही लेटेस्ट रबरे पाने के लिए बैल आइकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइप, शेर और सब्सक्राइब करें घन्ने वाद झार आओर लाइब कर दो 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 कर झाल